सो हाय एवरीवन, नमस्ते and good evening. Welcome to Excel Education Institute. आपने जब इस कोर्स को ज्वाइन किया होगा तब आप एक मिशन से इस कोर्स को ज्वाइन किए थे जिसका नाम है सीए कोर्स, और आपका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि आपको अपने नाम के आगे ये शब्द जोड़ना था। तो दिस इज़ आल्सो मिशन कि आप सीए डैश जो भी आपका नाम हो आप ये बनने आए थे, ठीक। अब इसको बनने के लिए कुछ पॉजिटिव चीज़ें करना पड़ेगा और बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस को दूर रखना पड़ेगा। मुझे सिर्फ आप इतना बता दो कि अगर आपके सपने बहुत ज़्यादा बड़े हैं तो आपका संघर्ष कैसे छोटा हो सकता है। संघर्ष में आई मीन कि पहले तो आपको मेहनत करनी है, दूसरा अपने आप को डिस्ट्रैक्शन से दूर रखना है। डिस्ट्रैक्शन आपकी मेहनत को कम करता है, आपकी मेहनत की इफेक्टिवनेस को कम करता है। रिजल्ट में आप बहुत ज़्यादा अपने आप से एक्सपेक्ट करते हो बट डिस्ट्रैक्शन एक भी कम नहीं कर पाते हैं। तो मेजर उसमें डिस्ट्रैक्शन क्या क्या रहती है वो अपन डिस्कस करते हैं, उनके क्या कारण है। सबसे पहला ये कि आपको अगर सीए बनना है तो सबसे पहली चीज़ आपको टारगेट सेट करना पड़ेगा। आप जब क्लासेस से छूटते हो तो आप ये मत सोचा करो कि आप फ्री हो गए हो। आपको क्या लगता है मेरे को आज़ादी मिल गई, अब मेरे को जो ऐसी तैसी करानी होगी, अति मचानी होगी, मैं मचाऊंगा। बट उससे होगा क्या कि आपने अपना एक फ़्लो तोड़ रहे हो, पढ़ने का एक जो फ्लो होता है वो आप तोड़ रहे हो, आप एक गैप क्रिएट कर रहे हो वहाँ पे, ठीक है। फिर आप चले जाओगे प्रोकास्टिनेशन पे कि चल मैं आज चालू करूँगा, मैं कल चालू करूँगा, मैं परसों चालू करूँगा, और वो दिन बहुत लेट तक एक दो महीना वेस्ट हो जाता है आपका उस चीज़ में कि, और लास्ट तक पहुँचते पहुँचते आपको रियलाइज़ होता है कि अब आप नहीं कर पाओगे, अब मैं नेक्स्ट अटैम्प्ट दूंगा। ये सबसे बड़ी कहानी है, ठीक। तो पहली चीज़ आपको टारगेट सेट करना है, फिर उस पर स्टिक रहना है। अब जो कुछ डिस्ट्रैक्शन है, जो आपको मेजर प्रॉब्लम्स आप फेस करते हो प्रिपरेशन में, वो होता है प्रोकास्टिनेशन। आप घड़ी देख रहे हो, घड़ी में अभी बज रहा है एक बज के दस मिनट, मैं एक काम करता हूँ मैं डेढ़ बजे पढ़ूंगा, ठीक है। अब डेढ़ बज के अगर पाँच मिनट भी क्रॉस हो जाएगा ना, आप बोलोगे नहीं मैं एक काम करता हूँ मैं दो बजे पढ़ूंगा, फिर कुछ और उठा लोगे, फिर ऐसा करते करते आपका दिन वेस्ट हो जाएगा। फिर कल देखोगे, फिर राउंड ऑफ में डेट देखोगे, ऐसा कर करके आप प्रिपरेशन स्टार्ट ही नहीं करते। इससे अच्छा क्यों देख रहे हो भाई, जब टाइम है स्टार्ट कर दो। पहला तो प्रोकास्टिनेशन से दूर रहें। दूसरी चीज़, आप जो ये सोशल मीडिया के आप स्क्रॉलिंग करते हो, आप नहीं समझते हो कि आप वहाँ पे एंड कंज्यूमर हो। कोई दूसरा क्रिएटर और जो कंपनी, सोशल मीडिया कंपनी, वो आप जो नंबर ऑफ आवर्स वेस्ट करते हो ना, इज इक्वल टू उनकी इनकम है। आप बार बार स्क्रॉल करते हो, उनके पोस्ट पे लाइक्स जाते हैं, उनके पोस्ट पे एंगेजमेंट बढ़ता है, वो अपना काम कर रहे हैं और आप बन रहे हो बेवकूफ़। चार चार पाँच पाँच दस दस किलोमीटर के आप ऐसा स्क्रॉलिंग करते आते हो, ठीक है। कल जो आपने फोटो देखी थी, सिमिलरली आज भी आप वही फोटो देख रहे हो, दस दिन बाद भी आप सिमिलर टाइप की चीज़ देख रहे हो, बट आपको मज़ा आ रहा है। It is just a cheap drug. Cheap drug मतलब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप अपने साथ गलत कर रहे हैं। कर लो ना, आधे घंटे की स्क्रॉलिंग कर लेते हो आप, ठीक है, क्या मिल जा रहा है आपको? जो लास्ट टाइम देखा था वही है ना, तो आपके एग्जाम के बाद वो ख़त्म नहीं होने वाला है, वो वहीं रहेगा, वैसा ही रहेगा, बल्कि और इंप्रूव हो जाएगा। फिर एग्जाम के बाद देख लेना। It is just temporary phase जहाँ पे आपको अपने आप को उससे दूर रखना है, क्योंकि वो आपके एग्जाम के और आपके मिशन के साथ अलाइन नहीं है, इसलिए मना करते किया जाता है आपको।
बट नहीं, हमें क्रेविंग होती है, हमको उसको देखना है, किसी को देखना है, एक्सेट्रा सो एंड सो। ये आपके रिजल्ट और मिशन पे हैम्पर करता है। तो आपको इंश्योर करना है कि ये चीज़ें जो आपके मिशन के बीच में आ रही है, that should not happen. Otherwise ready रहिए उस रिग्रेट को फेस करने के लिए जो उसके बाद फॉलो होने वाला है, दैट इज़ फेलियर। क्या आप रेडी हो? नहीं हो ना, कोई नहीं होता, तो फिर वैसे एफर्ट्स करो ना यार कि पास हो। अब दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज होता है रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स। आपके जो खास रिलेशंस, खास फ्रेंड्स लोग हैं जो नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से या नॉन, नॉन प्रोफेशनल बैकग्राउंड से, वो आपके एफर्ट को समझ नहीं पाते हैं। वो बोलते हैं कि आप बेवकूफ़ हो, आप इतना घंटा दे रहे हो, आपकी लाइफ खत्म हो जाएगी। अरे भैया आप पास तो होके देखिए, आपका जब ट्रेनिंग फेज चालू होगा आपकी लाइफ खुलने वाली है, वहाँ से ख़त्म नहीं हो रही है। It is just starting, starting है। फिर जब आप अच्छा काम कर रहे हो, आपका नाम बन जाएगा, आपके नाम के आगे सीए लग जाएगा, तो उस केस में आप पैसा कमा रहे होगे ना, फिर जहाँ पे स्पेंड करना आप कर सकते हो। लाइफ तो बल्कि अच्छी हो रही होगी, शायद करियर बनाओगे तो लाइफ अच्छी होगी, इज्जत मिलेगी, एक्सेट्रा सो एंड सो। सबसे बड़ा लाइफ में सेटिस्फेक्शन रहेगा आपको, हाँ यार मैंने एक बार में निकाल लिया, या जो भी है सेकंड टाइम जो भी आपका निकल जाएगा, उसका सेटिस्फेक्शन रहेगा। प्लस अगर आप इन सब चीज़ों को ध्यान नहीं रखते हो तो आपकी कॉस्ट क्या होने वाली है। सपोज इन केस इन सब कारणों से आप फेल जाते हो, पहले तो अपने आप पे गुस्सा आएगा, कर कुछ नहीं पाओगे। अभी का टाइम आपके हाथ में, उसको ढंग से यूटिलाइज करें, बेस्ट इन्वेस्ट करें, सो दैट जो अगले टाइम में आपका रिजल्ट आ रहा हो वो पास आ रहा हो। उतना एफर्ट आप कर लो कि आपको डाउट ही ना हो, आप श्योर हो कि आप पास होने वाले हो, एटलीस्ट उतना एफर्ट आपको करना है। अदरवाइज कॉस्ट ये रहने वाली है सर कि आप अगर एक अटैम्प्ट डिले करते हो तो आपका आगे की सारी कैलकुलेशंस लाइफ की छः छः महीना डिले हो जाती है। सिक्स मंथ की वैल्यू समझते हो। सपोज अगर आपकी अर्निंग आपने एक्सपेक्ट की होगी कि सीए बनने के बाद आप एक लाख भी कमाओगे पर मंथ या फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड जो भी, इंटू नम इंटू सिक्स मंथ्स, उतना तो आप वेस्ट कर ही रहे हो। दूसरा एनर्जी अलग, रिग्रेट अलग। इससे अच्छा है मेहनत करते हैं, पास होते हैं, फिर सोशल मीडिया भी देखना, फ्रेंड के साथ भी घूमना। आप हर दोस्त की पार्टियों में जाना बंद कर दो यार। आपको पोलाइटली नो बोलना आना चाहिए, ठीक। दोस्त का मन कर रहा है तो उसके साथ घूम रहे हो, खुद का मन कर रहा है तो भी बाहर घूमने निकल रहे हो। अरे यार जब आपको प्रिपरेशन के बीच में जब आपको खुद के मन से घूमने का मन करेगा आप जाइएगा, बट आपके सर्कल में दस लोग हैं, एक का मन करेगा जाओगे, दूसरे का मन करेगा तो भी जाओगे, तीसरे का मन करेगा तो भी जाओगे, सो ऑन। तो आपका नंबर ऑफ टाइम्स और नंबर ऑफ आवर्स जितना वेस्ट हो रहा है आप समझ भी नहीं सकते आप कितना वेस्ट कर पा रहे हो, ठीक। दूसरा रिलेटिव्स, जाना थोड़ा सा ये लेके आ, सामान लेके आ, ये लेके आ, वो लेके आ, तो भैया उनको मना करिए ना, उनको बोलिए अभी आपका study का स्टेट शेड्यूल है, आप एक बार ढंग से मना कर दो, दूसरा फिर किसी को टाइम मत दो। और दोस्त को अगर ख़राब नहीं होना है तो बोल दो ना घर वाले फ़ोन ले लिए। झूठ बोलने में, अच्छी चीज़ के लिए झूठ बोलने में क्या जा रहा है आपका? बोल दीजिए कि घर वाले फ़ोन ले लिए, या तो मम्मी देख रही है, पापा देख रहे हैं, मैं नहीं निकल पाऊँ, उनके ऊपर टरकाओ ना चीज़ें। शिफ्ट योर बर्डन। आप खुद मना नहीं कर सकते हो तो मना करने का बर्डन किसी और पे शिफ्ट कर दीजिए, तो उस सेंस में तो मना कर पाओगे, धीरे धीरे वो भी समझ जाएगा। अरे यार अगर आप सक्सेसफुल नहीं हो लाइफ में तो वो दोस्त भी आपकी इज्जत नहीं करने वाला, समझिए इस चीज़ को। तो बेटर है कि अपन डिस्ट्रैक्शन से दूर रहें, पास होने की कोशिश करें, मज़ा आएगा पास होके। उसके बाद वो सब दोस्त आप ही के रहने वाले, कहीं नहीं जा रहे हो।
मिशन को याद रखें कि नाम के आगे ये शब्द लगाने हैं, उसके लिए बेस्ट एफर्ट लगाओगे, आपके नाम के आगे वो शब्द लग जाने चाहिए, ठीक है। मैं अगेन रिपीट करता हूँ मेरे शब्दों को, अगर आपका संघर्ष बड़ा होगा तो आपके सपने भी बड़े उससे रिलेट हो जाएंगे। सो that अब आपका सपना बड़ा है तो आपको संघर्ष भी बड़ा ही करना पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है, ठीक है। With that thank you so much, have a nice day.